Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, IGNOU ने June दो तेईस टर्म Exam Result का आज एक और अपडेट पब्लिश कर दिया है और यह रिजल्ट का 14th Update पब्लिश किया गया है। स्टेटस अभी आप लोग 11 अगस्त तक देख पा रहे होंगे, जो कि पहले 10 अगस्त तक शो करा था, यानी कि एक दिन का रिजल्ट अपडेट किया गया है। हालांकि आज 12 अगस्त है, नॉर्मली सैटरडे के दिन कोई भी अपडेट नहीं आता है, लेकिन जो अपडेट था वो 11 अगस्त तक हो गया था, लेकिन पोर्टल को लाइव नहीं किया गया था। इस पोर्टल को आज लाइव किया गया सैटरडे के दिन में। तो आप लोग भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यह भले एक दिन का ही अपडेट है, लेकिन इसमें बहुत सारे स्टूडेंट के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं एंड 85% स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर किया जा चुका है। बस 15% स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है, जो कि अगस्त तक ऑलमोस्ट जितने भी स्टूडेंट हैं उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा एंड सिर्फ जो भी स्टूडेंट रीचेकिंग के लिए अप्लाई करेंगे उन्हीं का ही पेंडिंग रहेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है कि एक दिन का भी रिजल्ट अपडेट हो रहा है तो इतने सारे रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं, तो that means कि बहुत जल्दी पूरा रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। पहले की तरह नहीं होगा कि तीन तीन चार चार महीना लग जाता था पूरा रिजल्ट डिक्लेयर होने में। तो आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। मैं आप लोग को प्रूफ के तौर पे दिखा दे रहा हूं ताकि आप लोग को भी समझ में आ जाए कि हाँ 11 अगस्त की डेट पे कितने सारे रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं। यहाँ पे देखो एमबीए प्रोग्राम है, इनका दो पेपर का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, M M P C zero one four और M M P C zero one six, ये दोनों का अपडेट हुआ है। एक में ई ग्रेड आया है और एक में डी ग्रेड आया है। दोनों का date of updation on website ग्यारह अगस्त शो करा। और मैं आप लोग को बता दूं कि एमबीए प्रोग्राम में जो Passing Marks है, यानी कि पासिंग परसेंटेज है, वो अब सी ग्रेड हो गया है, ठीक है। तो अगर आपका ई ग्रेड आएगा तब भी आपका बैक लगा हुआ है एंड अगर डी ग्रेड आएगा तब भी आपका बैक लगा हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट हैं जिनका इस तरीका का इशू है, तो आप लोग चाहें तो या तो दोबारा दिसंबर में एग्जाम दे सकते हैं या फिर आप rechecking and photocopy of answer sheet के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मार्क्स इंक्रीज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं अगर आप दोनों के लिए अप्लाई करते हैं तो। ओके ना, उसके अलावा ये स्टूडेंट का B H I S programme है, B H I C one zero seven का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, 100 में 62 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 11 अगस्त को करा। उसके अलावा ये स्टूडेंट का B P C one four five का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, 100 में 47 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 11 अगस्त को करा। उसके अलावा ये स्टूडेंट का B G one four two का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, 100 में 55 मार्क्स आए हैं, date of updation on website 11 अगस्त को करा। और ये सभी रिजल्ट आज ही के डेट पे अपडेट हुए हैं, आई मीन ग्यारह अगस्त के डेट पे अपडेट हुए हैं। B G S one eighty three, fifty में फोर्टीन मार्क्स आए हैं, B P A G one seventy four, hundred में थर्टी फाइव मार्क्स आए हैं, date of updation on website ग्यारह अगस्त को करा है। और B A P S H जो प्रोग्राम है उसमें जो Passing Marks होता है पचास में वो अट्ठारह होता है, तो इनका चौदह मार्क्स आया, that means कि चार मार्क्स से बैक लगा हुआ है। तो ये चाहे तो रीचेकिंग और photocopy ऑफ आंसर शीट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पोर्टल को ठीक कर दिया गया है, जो भी प्रॉब्लम था पोर्टल में, यानी कि जो एग्जाम सेंटर कोड शो नहीं कर रहा था या फिर पेमेंट में इशू हो रहा था, उसको अभी रिजॉल्व कर दिया गया है। तो आप लोग आराम से Photocopy एंड रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके ना, ये स्टूडेंट का B G one four two का रिजल्ट डिक्लेयर किया है, ये तो मैंने बता दिया। उसके अलावा ये स्टूडेंट का दो पेपर का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। बीएससी जी प्रोग्राम में B Z Y E T one four one और B Z Y E T one four three दोनों का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया। एक में फिफ्टी में अठारह और एक में फिफ्टी में फोर्टी फोर मार्क्स आए। डेट ऑफ ऑन वेबसाइट ग्यारह अगस्त को कर रहा है। ये भी स्टूडेंट का देखो कि बाकी अदर पेपर में इतने अच्छे मार्क्स हैं, सभी में सेवेंटी प्लस मार्क्स आए हैं और इसमें तो एटी एट परसेंट आए हैं, लेकिन एक में पचास में सिर्फ अठारह मार्क्स आए हैं। तो ऐसे जब भी, भी होता है ना तो आप समझ लो कि आपका पेपर चेकिंग सही से नहीं हुआ है, तो आप लोग कम से कम Photocopy के लिए अप्लाई कर ही सकते हो। ओके नाउ ये स्टूडेंट का भी दो पेपर का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। B G L A one three six काफ़ी स्टूडेंट का डिक्लेयर हुआ है, हंड्रेड में सेवेंटी सेवन मार्क्स आए हैं। B P C S one eighty four fifty में फोर्टीन मार्क्स आए, दोनों का डेट ऑफ ऑन वेबसाइट ग्यारह अगस्त को करा। उसके अलावा हाँ इतने सारे पेपर के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं, आप लोग भी अपना रिजल्ट चेक कर लो, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ Grade Card को भी अपडेट कर दिया गया है, तो आप लोग अपना Grade Card भी चेक कर सकते हैं। लेकिन Grade Card में एक प्रॉब्लम ये हो रहा है कि जब स्टूडेंट Grade Card के सेक्शन पे जाते हैं, यहाँ पे अगर वो अपना प्रोग्राम कोड सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद से जो भी उनका इनरोलमेंट नंबर है वो अगर पुट करते हैं तो इस तरीके से उनको एरर शो करता है, server error in grade card. ठीक है, तो ये सभी प्रोग्राम के स्टूडेंट के साथ ऐसा हो रहा है। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम फेस हो रहा है ना, तो आप लोग सिंपली एडमिशन स्टेटस वाला जो पोर्टल है IGNOU का मैनेजमेंट सिस्टम, वहाँ पे अपना डिटेल लॉग इन कीजिएगा, आई मीन अपने इनरोलमेंट प्रोग्राम कोड और कैप्चा पुट कीजिएगा, सबमिट कीजिएगा, तो यहाँ पे एक Grade Card का ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा ना तो आपका Grade Card ओपन हो जाएगा। डायरेक्ट जो Grade Card का सेक्शन बनाया गया था वहाँ से अभी डिटेल आई मीन लॉग इन नहीं हो पा रहा है एंड Grade Card ओपन नहीं हो रहा है, वहाँ पे हमेशा इस तरीके से एरर शो कर रहा है। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट Grade Card ओपन नहीं कर पा रहे हैं वो इस तरीके से अगर करेंगे तो हो जाएगा। आप बस इस आई मीन पोर्टल पे अपने इनरोलमेंट और प्रोग्राम कोड और कैप्चा पुट कीजिएगा और यहाँ पे Grade Card का ऑप्शन दिया गया, यहाँ से सिलेक्ट कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा और अपना Grade Card आप चेक कर सकते हो। तो आपको समझ में आ गया June दो तेईस टर्म Exam Result का ये फोर्टीन Update है एंड इसमें इतने सारे स्टूडेंट के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं, तो आप लोग भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जो भी स्टूडेंट का जिस भी पेपर का जिस भी रीजन का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया होगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ताकि बाकी अदर स्टूडेंट को भी पता चल पाए। और जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है उनको वेट करना पड़ेगा, मंडे के बाद से फिर नेक्स्ट अपडेट आएगा, उसके बाद से आप लोग का भी रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। और टेंशन मत लेना, बहुत जल्दी सभी रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। सो ये सब तो इस वीडियो में, मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर किया ताकि उनको भी डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.